मंत्री परिशत के मेरे साथ ही सिमान अरुन जेटली जी, निर्मला जी, जैन सीना जी, अफस्तित सभी महनुभाव हम बच्पन से सुनते आये थे सोने पर सुहागा लेकि अब तक समझ नहीं आये था कि सोने पर सुहागा होता क्या है आज हमारे वित्तमंत्री जीन हमें समझा दिया सोने पर सुहागा क्या होता है देश के लिए योजना सच्चे अर्थ में सोने पे सुहागा इस भाव को चरितार्थ करती है और हम ऐसे गरीब देश हैं जिसके पास 20,000 टन सोना यहीं पड़ा है और शायद हमारी गरीबी का कारण नहीं है कि 20,000 टन सोना पड़ा हुआ है और इसलिए भारत को गरीब रहने का कोई कारण नहीं कोई कारण नहीं है कोई लोजीक तरहीं समझा पारहें कि हमें गरीब क्यों रहना चाहिए अगर हम थोड़ी कोशिस करें सही दिशा में कोशिश करें तो हम पर जो ये टैग लगा है उस टैग से मुक्तिप आ सकते हैं और उस किरास्ते का एक महत्वपूर्ण एहम कदम आज है ये गोल्ड समंदी भिन भिन योजना है अब मैं बच्पन से सुनता आया था लोगों से कि आधी रात को काम आता है सोना रखो आधी रात को काम आता है कभी जरूत पढ़ जाए तो काम आ जाएगा लेकिन मैंने सेकड़ों लोगों को पूछा को भी कभी आपकी जिन्द्गी में ऐसी नौवत आई है क्या मुझे अभी तक कोई मिला नहीं जिसको आधी रात उसका उपयोग हुआ हो लेकिन मनोवज्ञानी गृप से उसके दिमाग में फीट है कि यह रखो कभी आधी रात काम आ जाएगा और यह जो हमारे बने बनाए कुछ विचार ने घर कर लिया है उसमें से समाज को भार लाना यह आसान काम नहीं है आप समझा करके कितने ही पड़े लखे व्यक्ति को भी कहोगी यह छोड़ो आसान नहीं है इवेन दिवजवर्वेंक के गवरनर को भी अपनी पत्नी कुछ मांगी यह तो गोड़ लागा ही पड़ेगा जबकि वूटका अर्थसास्त्र गोड़ के सब्द में अलग होगा लेकिन गरहसास्त्र अलग होगा तो यह जो अवस्ता है उस अवस्ता में कोई न कोई इनोबेटिव, क्रियेटिव हमने व्यवस्ता है विक्षित करने पड़ेगी दूसरी एक सोच बनी हुई है हमारे देश में एक ऐसा परसरजन है दुनिया में कि भारत में महिलाओं के पास कुछ होता नहीं है मकान है तो पती के नाम पे, पिता के नाम पे गाड़ी है तो पती या बेटे के नाम पे महिला के पास लेकिन बारी किसे देखें कि तो सोना एक होता है जो महिला के ताकत का विश्य होता है यह ऐसे बनी हूई ववस्ता नहीं है कोई सिरफ एक सामाजी की ववस्ता का बहुत बड़ा ताकत वर हिस्सा रहा है जो विमेन एंपावर्मेंट का बहुत बड़ा पहलू है उसके नाम पे मकान नहीं होगा लेकिन उसके पास यह संपती उसके मालिकी होती है और परिवार भी इसको question नहीं करते हैं, बेटे भी question नहीं करते हैं, यह जो हमारा सांसकार का एक उत्तम पहलू भी है, जिसने women empowerment के लिए एक ऐसा सामाजिक जीवन में व्यवस्ता विक्षित की, and with the help of gold, यह हमारा structure विक्षित हुआ है, तो उसको बरकरार भी रखना है, हमारी माताएं बहनें उनके अंदर जो सुरक्षा का भाव है, यह बरकरार रहना चाहिए, हम इस कीम में यह विश्वास अगर पहुंचाते हैं, तो शायद इसकी सबसे ज़्यादा सभलता का कारण महिलाए बनेगी, दूसरा, हमने देखा होगा, हमारी यहां संपन परिवारों के फैमिली डॉक्टर होते हैं, इवन मद्यमबर परिवार के फैमिली डॉक्टर होते हैं, लेकिन निम्नमद्यमबर गरीब परिवार के फैमिली डॉक्टर होते हैं, लेकिन हमारे देश में हर परिवार का फैमिली डॉक्टर होता हैं, कितना बड़ा विश्वास होता हैं, तीन-तीन-चार-चार पीड़ी से वो सोनार यान वो अमेरिका में रहना गया होगा लेकिन अपने गाउं का सोनार है, उसी को ढूंड़े का भाई देखो मैं भेजता हूं जारे यह कर देना है। यह विश्वस्वस्नियता बहुत बड़ी यहने सद्यों की तपस्या से बनती हैं। उस ताकत को भी हमें पहचान ना होगा। और इसलिए जब यह जना के विश्व में मेरे से चल्चा हो रही थी, तो सिमान दास को मैं कह रहा था कि जो गाउं के छोटे-छोटे गोड़ स्मीट है, वे हमारे इजन कैसे बन सकते शिव जना के। एक समय ऐसा था 1968, गोड़ स्मीट सरकार का सबसे बड़ा दुश्वन बना हुआ था। मैं गुजरात के पार्टन नाम के एक शहर में बच्पन में कुछ समय बिताया था। तो जिस गली में में रहता था वो सोनी की गली थी। वहाँ एक सज्जन थे, उनका एक आरकम रहता था। सुबे अकबार आता था, वो सिगरेट जलाते थे और अकबार में जहां भी मुराज़िवाय का फोटो हो तो उसको जलाते थे। इतना गुसा इतना गुसा वो करते थे। क्योंको लगता था भई हमारा तो सारी रोजी रुटी चली गए। हम इस योजना के द्वारा ऐसी कैसी विवस्ता विक्सित करें ताकि हम उसको फिर से एक बार एंपावर करें। वो हमारा इस प्रोफेशन का एजन्ट कैसे बने क्योंकि उसका विस्वास है। मैं किसी के लिए बुरा ही नहीं कर रहा हूं। लेकिन बैंक से ज्यादा उसको अपने गाव के सोनार पर भरोसा है। वो बड़े से बड़े ज्वैलरी के शोरूम में जाएगा। लाने के बाद अपने सोनार के याजर चेक कर ले बैए। यह एक हमारी स्विवस्था की बहुत बड़ी कड़ी बन सकती है। और यह एक स्ट्रक्चर और अल्रेडी अवेलिबल है। हम उनको गोल्ड बन के लिए किस प्रकार से प्रेजित कर सकते हैं। उनको कैसे विश्वाद दिला सकते हैं। हम एक डिसेंटलाइज मेकनिजम कैसे डेवलप कर सकते हैं। और मैं चाहूंगा कि डिपार्टमेंट के लोग इस पर सोचें। अगर यह हम कर पाएं तो शायद एक दम से यह बढ़ेगा। सरकार में को योजना बजेट में आएं। और इतने कम समय में यह लागू हो जाए। और टार्गेट ताइक यह दंतरस के पहले क्योंकि भारत में शादी में सोने का जितना महत्वा है उसे ज्यादा धंतरस पर है। और सबसे ज्यादा इंपोर्ट इनी दिनों में हुआ होगा। क्योंकि लोगों को लगता हूँ कि बहुत बड़ा मार्केट खुलने वाला है तो हमको। अब यह देखिए कि एक हजार टन सोना हर वर्स हम इंपोर्ट करते हैं। और यह इतनी बड़ी शक्ति हमारी अगर बिना उपयोकी पड़ी रहे हैं। किसे ने कोई बहुत बड़ा जलाशे बनाया हो। बैम बनाया हो। अर्बों खरबोर के खर्च किये हो। लेकर अगर कैनाल नेटवर्क नव हो और किसाने को पास पहुचेगा नहीं तो क्या करना उसको। यह हमारे 20,000 टन सोने की यह हाल है। हमें इसको राष्ट की शक्ति में परिवर्टित करना है और समाजिक सुरक्षा में अधिक बल्वान बनाना है। इसके एक पहलू नहीं संबब होगा। यह सामाजिक सुरक्षा का उसका जो पहलू है उसको हमें और स्टेंजन करना है। और रास्त्रे विकास के आत्रा में वह बहुत बड़ा रोल प्ले कर सके। इस पकार का हमने विश्वाज जताना है, मेकानिजम बनाना है। आज एक चिंता तो लोकों के रहती है कि भाई कहां रखे 15 दिन बाहर जाना है तो सब रखे कहां। रिस्तेदार के यहां भी रखे कि क्या रखे कैसा है। उसको मन में चिंता रहती है। यह सुरक्षा का सबसे बड़ा टेंशन साय वह इस जो जना से मिट जाता है। उसको विश्वाद बन जाता है। यहां मेरा पैसा सुरक्षी है। कभी कभार व्यक्ति गोल्ड में इसलिये करता है। रूपिय के थेले कहां रखेंगे। इतनी चोटी जगा में गोल्ड आ जाएगा तो इतने बड़े थेले बारा रूपिय तो हम जानते हैं वह क्या होता है सब। लेकिन अगर आज वो उसके पास बॉंड आ गया तो अपना चार कागज रखने चोड भी आएगा हाथ नहीं लगाएगा। वो कहेगा यह कागज को ले जाना है चुन नहीं ले जाना है वही यह तो बिकार है यानि सुरक्षा की अरटी और यह वो बेज भी सकता है। कि सोना अधी रात को भी का होगो मुझे पता नहीं है लेकिन मैं विश्वास से कहता हूं एक गोल्ड बॉंड जरुवत पढ़ने पर आधी रात को भी सकता है कहीं अस्पदाल में जाना पड़ा ऑप्रेशन करना पड़ा है डॉक्टर कहता है पहले पैसे लाओ गोल्ड प्लस पॉइंट है हम इन चीजों को बड़ा अर्टिकलेट करके लोगों के साथ कैसे पहुंचा है उसी प्रकार से हमारा जमा जमा ऐसे गोल्ड पढ़ा हुआ है बैंक में आएगा और लंबे समय के लिए आएगा तो ज्वैलरी के लिए चला जाएगा ज्वैलरी के लिए इसके बालों के लिए बैंक से डारेक रिक्वार्मेंट के अनुसार गोल्ड मिल जाना यह अपने आप में हमारे ज्वैलरी के प्रमोशन के लिए बहुत सुविधा कार्व बनेगा और इसलिए जो ज्वैलरी के दुनिया से जुड़े हुए लोग है क्योंकि हम दुनिया का सबसे बड़े गोल्ड कंजुमर है अभी मुझे कल को रिपोर्ट बता रहा था कि हमने चाइना को भी इसमें पीछे शोड़ दिया अब तक 9-9 मेने में चायद हमने गोल्ड खरिदा है और चाइना साइट 548 पर खड़ा है अगर इतना हम तेजी से यह कर रहे हैं तो यह यह कि व्यवस्ता में हम भड़लाव ला सकते हैं मंतली मॉनिटरिंग करकर के हम टार्गेट तैक कर सकते हैं कि कि इस मन्त घरों का गोल्ड बैंक में आएगा और उतनी मात्रा में बहार से आना कम होगा यह हम कि ऑंलाइन मोनिटरिंग वैवस्ता विक्षित कर सकते हैं कि तो साथ हम इस सारे नई व्यवस्ता को मैं राष्ट के विकास के काम में इसको हम जोड सकते हैं इसके साथ एक राष्टियस्वाभइमान का विश्य भी है कि क्या कारण है कि हम अभी भी विदेशी मारके से सोना और आज भी पूछते हैं आचा वह वह मारका है मुझे तो नाम माम याद नहीं क्योंकि मेरा कोई दिम्या से लेना दिना है नहीं लेकिन सुनते आए हैं अब वो विश्वास से कहाएगा अशोक चक्र है क्या मेरे देश का उस पर बरोसा है क्या यह हमने बरांट नहीं लेक हम और बेचरी यह ठीक है कि अभी इस दंते रस्तों साइट सभा सो सेंटर पर ही मिलेगा लेकिन वो दिरी दिरे बढ़ेगा तो जिन लोगों को दंते रस्त पर सो ना खरिजना हैं को कुछ जगा पर तो मिली जाएगा लेकिन आगे चल करके है रहता लेकिन एक राष्ट्रिय स्वाभिमान स से जुड़ना चाहिए और हमने इसको बल देना चाहिए और इतने कम समय में गित्मंत्री और उनकी पूरी टीम ने पूरी स्कीम को वर्काउट किया उसको लांच किया टेक्नोलोजी भी इसमें है और मैनुफेक्टरिंग भी है सारी व्यवस्ताइं नहीं सिरे से करनी देखा शायद मैंने अपनी रूपिय बगरे पर जो गांदी जी देखे हैं इसमें बहुत बढ़िया उनका चित ने निकला है गांदी जिसने भी इसका आर्ट वर्किया है उसको मैं बदाई देता है इतना है एक फिलिंग आता है को आप देखेंगे तो ध्यान में आएगा बहुत अच्छा आर्ट वर्किया है याने इसके लिए मेरा इस्वभाव है इन चीजों में मेरी रूची होने के अगांद धराख प्रकारते देखता रहता हूँ लेकिन मैं बदाई देता हूँ पूरी टीम को आरूंची को विश्यस बदाई देता हूँ और देश सुननी म्यूग की और जाने के लिए काफी हैसे मेरा विश्भास है आईये भारत को सुननी म्यूग बनाने के लिए जिनके दिनके पास सोना है वो यह सोनरे अफसर को न छोड़े और सोने पर स्वहागा उसका फायदा वो भी उठाए यही मेरी अपेक्ष्या और शुब काम झाल यहा झाल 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 झाल